सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको Realme 12 Pro 5G के top hidden features, tips and tricks के बारे में बताऊंगा, जो कि काफी कूल लुक के साथ आपको देखने को मिलता है। और ये सभी फीचर्स दोस्तों आपको Realme UI 5.0 के अपडेट के साथ भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं वन बाय वन सभी कुछ बताने वाला हूँ, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर hidden features, tips and tricks के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर आप देखेंगे आपको Realme UI 5.0 देखने को मिलता है। साथ ही नीचे की साइड आपको Realme 12 Pro 5G का मॉडल नंबर RMX3842 देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए फीचर्स और चेंजेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों फ्लूइड क्लाउड या फिर डायनामिक डॉट फीचर्स। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, अगर आप रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं तो जैसे ही यहाँ पर रिकॉर्डर को ऑन करते हैं और होम स्क्रीन को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर ऊपर के साइड देखेंगे आपको फ्लूइड क्लाउड या फिर डायनामिक डॉट देखने को मिल जाता है। इसको दोस्तों आप थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जिसके थ्रू आप पॉज प्ले कर सकते हैं या फिर सेव वगैरह कर सकते हैं। साथ ही अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं तो यहाँ पर उसका भी आपको डायनामिक डॉट या फ्लूइड क्लाउड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको डायनामिक डॉट का फीचर्स फाइनली ऐड कर दिया है। लेकिन दोस्तों ये फीचर्स अभी कुछ कुछ ऐप्स में ही देखने को मिल रहा है। मे भी हो सकता है आगे आने वाले अपडेट में और भी ऐप्स में यूज करने को मिल जाए। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर आपको लिंक टू विंडो का न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने फोन्स को पीसी या लैपटॉप वगैरह से कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपका माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना जरूरी है। दोनों डिवाइस में आप सेम अकाउंट से लॉगिन करेंगे तो आप पीसी या लैपटॉप वगैरह से आप अपने हैंडसेट को कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। और इसका टैब दोस्तों आपको नोटिफिकेशन पैनल I mean की कंट्रोल सेंटर के अंदर भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कार्बन फुटप्रिंट का न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसे आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप से तीन टाइप के यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का आइकन देखने को मिल जाता है, जो कि काफी कूल लग रहा है दोस्तों। ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले काफी लोगों को पसंद आने वाला है, क्योंकि काफी कूल लुक के साथ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है देखने को मिल रहा है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, home screen and lock screen के अंदर। यहाँ पर नीचे की साइड देखेंगे show media player on lock screen, इस फीचर्स को ऑन करेंगे और म्यूजिक वगैरह प्ले करते हैं तो आप लॉक स्क्रीन में ही उसको कंट्रोल कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। सॉन्ग वगैरह को नेक्स्ट प्रीवियस वगैरह करना है तो आप लॉक स्क्रीन में ही कर सकते हैं। और अगर आप इसको ऑफ करते हैं तो लॉक स्क्रीन में आप म्यूजिक कंट्रोल या मीडिया प्लेबैक को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो इस फीचर्स को ऑन करेंगे तो आप लॉक स्क्रीन में म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, ऐप्स के अंदर। यहाँ पर दोस्तों आप ऐप क्लोनर में जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफी सारे आई मीन कि आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स हैं उसमें से आप पूरे ऐप को क्लोन कर सकते हैं। पहले दोस्तों ये लिमिटेड ही रहता था, लेकिन अब आपको आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स हैं उसको आप डबल ऐप कर सकते हैं, डुप्लीकेट कर सकते हैं, क्लोन कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर। यहाँ पर आप मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको रिक्वायर्ड पासवर्ड टू पावर आपका न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है, जिसे आप ऑन करके रखते हैं तो आपको पावर ऑफ के टाइम पर पासवर्ड मांगेगा। ये काफी कूल फीचर्स हैं दोस्तों। इस फीचर्स को अगर आप ऑन करते हैं तो आपके फोन को कोई अदर पर्सन जो है स्विच ऑफ नहीं कर पाएगा। साथ ही यहीं पर आपको डिवाइस अनलॉक में फोन में अगर आप पासवर्ड वगैरह डालना चाहते हैं, स्क्रीन लॉक वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप स्क्रीन लॉक के थ्रू कर सकते हैं, न्यूमेरिक करना है या पैटर्न वगैरह। साथ ही अगर आप फेस या फिंगरप्रिंट वगैरह इनरोल करना चाहते हैं तो आप यहीं से ही कर सकते हैं। साथ ही सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर ही सबसे नीचे की साइड में आपको ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने पर्टिकुलर ऐप को लॉक कर सकते हैं, चाहे वो व्हाट्सअप हो, चाहे फेसबुक, चाहे कोई भी अदर थर्ड पार्टी हो या सिस्टम ऐप्स, आप यहाँ से ऐप लॉक के थ्रू लॉक कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहीं पर सबसे नीचे में सिस्टम क्लोनर का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने सिस्टम को डबल आई मीन की दो पार्टीशन में यूज कर सकते हैं। जैसे दोस्तों पीसी या लैपटॉप वगैरह में अलग-अलग अकाउंट बनाए रहते हैं, जैसे एडमिनिस्ट्रेटर और गेस्ट का। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर आप सिस्टम क्लोनर के थ्रू दो सिस्टम यूज कर सकते हैं। आप यहाँ से पूरे के पूरे सिस्टम को क्लोन कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड बैटरी के अंदर। यहाँ पर स्मार्ट चार्जिंग को ऑन करते हैं तो ये दोस्तों आपकी बैटरी चार्जिंग करने के हैबिट को काउंट करके आपके चार्जिंग को परफॉर्म करता है कि आपको किस टाइम पर स्लो चार्जिंग करना है या किस टाइम पर फास्ट चार्जिंग करना है। तो ये इंटेलिजेंट सर्विस के थ्रू चार्जिंग को काउंट करके आपकी चार्जिंग को परफॉर्म करता है।
और अगर दोस्तों आप स्टॉप चार्जिंग एट 80% को ऑन करेंगे तो ये आपके चार्जिंग को काफी फास्ट रूप में करेगा, जो कि 80% में ही स्टॉप कर देगा। 80% के बाद आपका चार्जिंग जो है आगे नहीं बढ़ेगा, जिससे कि जो बैटरी हेल्थ में ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपका बैटरी हेल्थ काफी अच्छा देखने को मिलेगा। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स के अंदर स्मार्ट साइड बार का। इस फीचर्स को ऑन करेंगे तो दोस्तों आपके साइड बार में एक स्मार्ट साइड बार देखने को मिलता है, जिसमें आप दोस्तों मोस्ट यूजफुल ऐप्स को यहाँ पर रख सकते हैं और आप क्विकली यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको स्मार्ट साइड बार का फीचर्स देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहीं पर आपको फाइल डॉक का फीचर्स देखने को मिलता है, जो कि आपके स्मार्ट साइड बार में ही यूज होता है। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर के साइड में। साथ ही दोस्तों यहीं पर आपको फाइल डॉक का फीचर्स देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने इमेज, टेक्स्ट या फोटो वगैरह को आप यहीं पर स्मार्ट साइड बार में सेव कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। उसके बाद दोस्तों आप इसको कहीं भी शेयर एंड सेंड कर सकते हैं। तो ये आपको काफी कूल फीचर्स देखने को मिलता है दोस्तों, आपको काफी क्विकली शेयरिंग का फीचर्स देखने को मिल जाता है। साथ ही यहीं पर आपको शो रिसेंट फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि स्मार्ट साइड बार के फाइल डॉक के जस्ट नीचे देखने को मिलेगा। ये दोस्तों रिसेंट में जो भी फाइल आपको रिसीव हुआ होगा या रिसेंट में जो भी वर्क किए होंगे उसका फाइल जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जिसको आप क्विकली कहीं भी सेंड एंड शेयर कर सकते हैं। ये भी दोस्तों फाइल डॉक के जैसा ही वर्क करता है। साथ ही शो एप्स नेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसे आप ऑन करेंगे तो जो स्मार्ट साइड बार में एप्स है उसका नेम जो है शो होता है, और अगर इसको आप ऑफ कर देंगे तो स्मार्ट साइड बार में आप जो एप्स है उसका नेम जो है यहाँ पर हाइड हो जाएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड एडिशनल सेटिंग के अंदर। यहाँ पर आप देखेंगे आपको ऐप लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिलता है। पहले दोस्तों ये ऑप्शन नहीं था, जिसके अंदर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको 15-20 ऐप्स देखने को मिल रहा है, जिसका लैंग्वेज आप यहाँ पर से चेंज कर सकते हैं। आपको हिंदी में चाहिए या इंग्लिश में चाहिए या और किसी भी लैंग्वेज में चाहिए, आप यहाँ पर किसी भी ऐप्स का लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। आई मीन कि यहाँ पर आपको ऐप स्पेसिफिक लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन ऐड कर दिया है। और अगर दोस्तों इन सभी फीचर्स को आप अभी यूज करना चाहते हैं तो मैंने अपने Telegram Group का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है। यहाँ पर आप आकर ColorOS 14, Realme UI 5.0 and Oxygen OS 14 का एपीके फाइल इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, हो सकता है दोस्तों आपको ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो इसके लिए आप केयरफुली अपने रिस्क में इंस्टॉल कीजिएगा।
तो ये रहा दोस्तों Realme 12 Pro Plus 5G का hidden features, tips and tricks. तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।